Hi friends, welcome back to my channel. क्या आप भी अपने पुराने यूट्यूब चैनल को वापस पाना चाहते हैं, मगर आपको उसकी ईमेल आईडी और पासवर्ड दोनों ही नहीं मालूम है? तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा आसान सा तरीका बताऊंगी जिससे कि आप इजीली अपने पुराने से पुराने यूट्यूब चैनल को वापस ला सकते हैं। तो वीडियो को बिना इसके पूरा वॉच कीजिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो अगर आप भी अपने पुराने यूट्यूब चैनल को वापस लाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको फ़ोन नंबर पता होना चाहिए जिससे आपने उस चैनल को बनाया था, और फिर उसके बाद चैनल का नेम। अगर ये दोनों चीज़ें आपको मालूम है तो आप ईज़िली अपने यूट्यूब चैनल को वापस पा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको यूट्यूब का सिंबल दिखाई दे रहा होगा, आपको क्या करना है, उस पर क्लिक कर लेना है। तो देखिए ये ओपन हो गया है। अब नीचे यहाँ पर आपको कॉर्नर में आपका प्रोफाइल दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा स्विच अकाउंट। तो हमें क्या करना है, स्विच अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपने जितना भी अकाउंट बनाया है सब यहाँ पर शो करने लगेगा। अब देखिए यहाँ पर प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, उस पर हमें क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर चेकिंग इन्फॉर्मेशन करके आ गया है। अब हम थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेते हैं। तो देखिए अब हम साइन इन में आ गए हैं। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, एक है इसमें क्रिएट अकाउंट, दूसरा है फॉरगॉट ईमेल। तो यहाँ पर हमें अकाउंट क्रिएट नहीं करना है, हमें पुराने चैनल को वापस लाने के लिए सबसे पहले ईमेल आईडी को रिकवर करना होगा। तो इसके लिए हम फॉरगॉट ईमेल पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, जो आपने अकाउंट क्रिएट करते वक्त डाला था वही नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो फ़ोन नंबर डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर अपने चैनल का नेम डालना है। तो चलिए मैं अपने चैनल का नेम डाल लेती हूँ।
चैनल नेम डालने के बाद हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा फ़ोन नंबर भी वेरीफाई कर रहा है। तो देखिए आपके उस नाम से जितने भी ईमेल आईडी होंगे सब यहाँ पर शो करने लगेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं एक ही नेम से दो अकाउंट क्रिएट की थी। आपका भी अगर मोबाइल नंबर सेम है और आपने एक ही नेम से कई अकाउंट बनाया है तो सबके सब वहाँ पर शो करने लगेगा। अब आपको जो भी अकाउंट ओपन करना है आपको उस पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपसे आपका पासवर्ड मांगेगा, तो हमें अपना पासवर्ड भी रिमेंबर नहीं है तो हम क्या करते हैं, फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए आपसे आपका पासवर्ड मांगेगा तो आपको यहाँ पर उसे दे देना है। उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी पुरानी ईमेल आईडी अब ओपन हो चुकी है। आप चाहे तो इसका पासवर्ड अपडेट कर सकते हैं या इसे बाद में भी कर सकते हैं। तो इसको तो फ़िलहाल मैं अभी रहने देती हूँ और मैं सीधे कंटिन्यू पर क्लिक कर देती हूँ। अब देखिए यहाँ पर इनके टर्म एंड पॉलिसीज है, आपको यहाँ पर I agree पर क्लिक कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो पुराना यूट्यूब चैनल है अब मुझे वापस से मिल गया है। मैं आपको उसे ओपन करके दिखाती हूँ। यहाँ पर नीचे कोने में प्रोफाइल दिखाई दे रहा है, उस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर व्यू चैनल दिखाई दे रहा है, उस पर हम क्लिक कर देंगे तो हमारा जो चैनल है वो ओपन हो जाएगा। तो देखिए ये मेरा कुकिंग का चैनल है, इसे मैं दो तीन साल पहले ही बनाई थी। बीच में मैं फ़ोन रीसेट की तो इसका ईमेल आईडी और पासवर्ड दोनों मुझे भूल गया था, बट फाइनली आज मुझे अपना पुराना चैनल फिर से वापस मिल गया है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी अपने पुराने यूट्यूब चैनल को वापस से पा सकते हैं। I hope friends आप लोगों के लिए आज की वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।